नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा चार की हिंदी व्याकरण पुस्तिका का पाठ नंबर एक पढ़ेंगे, जिसका नाम है भाषा और व्याकरण। क्या नाम है बच्चों? भाषा और व्याकरण। आज हम इस पाठ में भाषा और व्याकरण के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। हम सब सामाजिक प्राणी हैं। हम सब सामाजिक प्राणी हैं, समाज में रहते हैं और एक दूसरे से बात करते हैं। हम अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरों के विचारों को ग्रहण करते हैं। यह विचारों का आदान प्रदान हम भाषा के माध्यम से ही करते हैं। यानी हमारे जो विचार होते हैं, हम उनका जो आदान प्रदान करते हैं, मतलब हम दूसरे के विचार को सुनते हैं, हम अपने विचार उनको सुनाते हैं, तो वह हम सब जो है भाषा के माध्यम से करते हैं। जैसे चित्र में अध्यापिका बच्चों को पढ़ा रही है, ठीक है। पढ़ाने के दो तरीके हैं, एक होता है मुख से पढ़ाना और एक होता है लिख कर पढ़ाना। तो आइए देखते हैं। इस चित्र में अध्यापिका छात्र से प्रश्न पूछ रही है, छात्र अपनी भाषा के माध्यम से उत्तर दे रहे हैं। परिभाषा, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों का एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करते हैं। ये दोबारा पढ़ते हैं। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों का एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करते हैं, तो वह भाषा कहलाती है। भाषा का प्रयोग हम अपने विचारों को प्रकट करने के लिए करते हैं। संसार में अनेक प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे अंग्रेजी, चीनी, अरबी, फ्रेंच, स्पेनिश और हिंदी आदि। बच्चों, यहाँ आदि का मतलब है हमारे देश में बहुत सी भाषाएं बोली जाती हैं, लेकिन हम उन सभी भाषाओं को यहाँ पे नहीं लिख सकते, तो उनके लिए हम आदि का प्रयोग करते हैं। हमारे देश की राष्ट्रीय भाषा हिंदी है। हमारे देश की राष्ट्रीय भाषा क्या है बच्चों? हिंदी, याद रखना। तथा यहाँ पर भी हिंदी के अतिरिक्त अन्य भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे पंजाबी, बंगला, मलयालम, तमिल, तेलुगु, गुजराती, उड़िया, मराठी आदि। यानी हमारा जो भारत देश है उसकी जो मुख्य भाषा है वो हिंदी है, लेकिन उसके अतिरिक्त भी अन्य भाषाएं हमारे देश में बोली जाती हैं। अब हम पढ़ते हैं भाषा के रूप, यानी भाषा के कितने रूप होते हैं। भाषा के मुख्य दो रूप होते हैं बच्चों, एक मौखिक भाषा और एक लिखित भाषा। आइए अब हम मौखिक और लिखित दोनों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मौखिक भाषा क्या है? जब हम अपनी बात बोलकर दूसरे व्यक्ति के सामने प्रस्तुत करते हैं तो वह सुनकर बात को समझता है।
भाषा के इस रूप को मौखिक भाषा कहते हैं, यानी हमारे मुख से लिखी लिखली हुई भाषा, यानी हमारे मुख से जो भी बात निकलती है और दूसरा व्यक्ति उस बात को सुनकर समझता है, तो उस भाषा को हम मौखिक भाषा कहते हैं। नंबर दो, नंबर दो क्या है? लिखित भाषा। जब हम अपनी बात को लिखित रूप में प्रस्तुत करते हैं और उसे पढ़कर दूसरा व्यक्ति समझता है, यह लिखित भाषा कहलाती है। यानी जब हम अपने विचारों को लिखकर दूसरों के समक्ष प्रस्तुत प्रस्तुत करते हैं तो वह लिखित भाषा कहलाती है। आगे है सांकेतिक भाषा। सांकेतिक भाषा का मतलब होता है बच्चों इशारों से बात करना और समझना। कुछ लोग अपनी बात बताने के लिए इशारों का प्रयोग करते हैं, जैसे एक यातायात पुलिस का सिपाही यातायात को निर्देश देने के लिए इशारा करता है। यातायात चालक इशारा समझकर उसके आदेश का पालन करते हैं, परंतु इसे भाषा नहीं कहा जा सकता। तो बच्चों आगे पढ़ते हैं लिपि। लिपि क्या है? जब हम कुछ बोलते हैं उस समय हमारे मुख से कुछ ध्वनियां निकलती हैं। ध्वनियों को लिखित रूप में प्रकट करने के लिए कुछ चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। इन्हीं चिन्हों को लिपि कहते हैं। इन्हीं चिन्हों को लिपि कहते हैं। भाषा पढ़ते हैं हम इसकी, क्या है परिभाषा? भाषा के लिखने की विधि को लिपि कहते हैं। तो क्या होगा बच्चों? भाषा के लिखने की विधि को क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। तो हिंदी भाषा की कौन सी लिपि है बच्चों? देवनागरी। ये याद रखना आप कि हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। अलग अलग भाषाओं को लिखने की लिपि भी अलग अलग होती है। कुछ भाषा एवं उनकी लिपि निम्न प्रकार से हैं, जैसे पंजाबी। पंजाबी की लिपि क्या है? गुरुमुखी। अंग्रेजी की लिपि रोमन, उर्दू की फारसी और संस्कृत की देवनागरी। तो ये लिपियां आपको याद भी करनी है। आगे आता है बच्चों व्याकरण। व्याकरण क्या है? प्रत्येक भाषा को लिखने व बोलने के कुछ नियम होते हैं। इन नियमों का ज्ञान होने पर ही भाषा को शुद्ध रूप से बोला व लिखा जा सकता है। दोबारा पढ़ते हैं। प्रत्येक भाषा को लिखने व बोलने के कुछ नियम होते हैं। इन नियमों का ज्ञान होने पर ही भाषा को शुद्ध रूप से बोलना व लिखा जा सकता है।
अब हम व्याकरण की परिभाषा पढ़ते हैं कि व्याकरण क्या है। व्याकरण हमें भाषा को शुद्ध रूप से लिखना, पढ़ना और बोलना सिखाती है। व्याकरण हमें भाषा को शुद्ध रूप से लिखना, पढ़ना और बोलना सिखाती है। प्रत्येक भाषा का अपना अपना व्याकरण होता है। दो भाषाओं की लिपियां एक हो सकती हैं, परंतु व्याकरण अलग-अलग ही होता है। तो बच्चों, अब हम व्याकरण के अंग पढ़ेंगे। व्याकरण के कितने अंग होते हैं? व्याकरण के तीन अंग होते हैं। नंबर एक वर्ण विचार, नंबर दो शब्द विचार, नंबर तीन वाक्य विचार। वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। अब हम इन तीनों के बारे में पढ़ेंगे आगे। वर्ण विचार क्या है? वर्ण भाषा की वह छोटी इकाई है जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं। वर्ण विचार में वर्णों के भेद और उनके मेल से शब्द बनाने का अध्ययन किया जाता है। दूसरा नंबर आता है शब्द विचार। वर्ण या अक्षरों के सार्थक समूह को शब्द कहा जाता है। शब्द विचार में शब्दों की उत्पत्ति, शब्दों का विकास, शब्दों का निर्माण आदि का अध्ययन किया जाता है। किसमें? शब्द विचार में। नंबर तीन है वाक्य विचार। दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों को मिलाकर वाक्य बनता है। हम अपने विचार वाक्यों के माध्यम से ही प्रकट करते हैं। वाक्य विचार में वाक्यों के भेद, निर्माण, शब्दों के आपसी संबंध और उनके ठीक क्रम का अध्ययन किया जाता है। तो बच्चों, ये थे आपके व्याकरण के प्रकार यानी अंग। आइए अब जानते हैं हमने पूरे पाठ में क्या-क्या पढ़ा। भाषा द्वारा व्यक्ति शब्दों के माध्यम से अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करता है। यानी हम अपने विचारों को दूसरों के सामने किसके द्वारा प्रकट करते हैं? भाषा के द्वारा, तथा उसके विचारों को ग्रहण भी करते हैं भाषा के ही द्वारा। भाषा के दो रूप बताए, एक था मौखिक और एक था लिखित। मौखिक की परिभाषा द्वारा यहाँ पे जब हम अपनी बात बोलकर दूसरे व्यक्ति के सामने प्रस्तुत करते हैं तो वह सुनकर बात को समझता है। भाषा के इस रूप को मौखिक भाषा कहते हैं। दूसरा है लिखित भाषा। जब हम अपनी बात को लिखित रूप में प्रस्तुत करते हैं और उसे पढ़कर दूसरा व्यक्ति समझता है, वह लिखित भाषा कहलाती है। भाषा के दो रूप हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा।
व्याकरण हमें भाषा का शुद्ध लिखना, पढ़ना और बोलना सिखाता है। भाषा के लिखने की विधि को लिपि कहते हैं। तो बच्चों, आज हमने इस पाठ में भाषा और व्याकरण के बारे में पढ़ा। अब नीचे कुछ अभ्यास दिया हुआ है, तो इनके प्रश्न आपको ऊपर से ही ढूंढकर लिखने हैं, वो भी कॉपी में। और जब भी आप लिखें तो आपकी राइटिंग साफ सुथरी होनी चाहिए।